स्वागत है आपका। डिकोड करने जा रहे हैं लखनऊ की टीम को, एक एक करके हर खिलाड़ी पर बात करेंगे। बात यह भी करेंगे कि एक बेहतर प्लेइंग इलेवन किस तरीके से हमारे लिहाज से ही सही क्या नजर आती है। बाकी लखनऊ पर छोड़ेंगे कि वो अपनी टीम में किस तरह के बदलाव करना चाहते हैं और कैसे आगे बढ़ना चाहते हैं। सबसे पहली बात, 21 खिलाड़ी हैं इस टीम के पास और मेरे लिहाज से जितनी जानकारी मुझे, किसी टीम के पास इतने कम खिलाड़ी नहीं है। और इसके साथ साथ इन्होंने अपना पूरा पैसा खर्च किया है। किसी के पास 10 लाख बच रहे हैं, किसी के पास करोड़ों बच रहे हैं, इनके पास कोई पैसा नहीं बचा है। आइए सीधे चलकर स्क्वाड पर नजर एक डालते हैं कि किस तरीके से है। देखिए, केएल राहुल का नाम आप देखते हैं, आपको निश्चित तौर पर एक बड़ा नाम दिखता है, आपको एक कप्तान दिखता है। डिकॉक है, मनीष पांडे है, मनन वोरा है, एविन लुइस है, रवि बिश्नोई। अगेन ये जो तीन ना, तीन नाम आप सबसे ऊपर देख रहे हैं, केएल, रवि और मार्कस स्टोइनिस, ये तीनों इनकी रिटेंशन थे जो कि पहले ही तय था। इसके बाद ऑब्वियसली डीकॉक जो आप उनके एक ओपनिंग पार्टनर के रूप में भी देख सकते हैं। और इसके अलावा अगर हम इस सूची के बारे में मैंने आपको बता दिया था, यहां पर अगर आप देखें ऑब्वियसली मनन वोहरा एक आपको टॉप ऑर्डर में ऑप्शन देंगे, मनीष पांडे हैं जो कि नंबर तीन पर इस वक्त पे लग रहे हैं कि वही एक ऑप्शन है, एविन लुइस आप एक बैकअप ओपनर के तौर पर इन्हें रख सकते हैं। Ravi Bishnoi obviously Indian team में इस वक्त पे सेलेक्ट है और इनके नाम की जितनी ज्यादा चर्चा बीते दो सालों में आईपीएल के दौरान हुई है या उसके बाहर हुई है because of this retention, वो भी जबरदस्त है। अंकित राजपूत एक और गेंदबाज आपके पास, आवेश खान जो मैं मानता हूं इंडिया का अगर आप सबसे बड़ा चेहरा मानेंगे इस पूरे के पूरे स्क्वाड में तो ये सबसे बड़ा चेहरा है। अब यही इनकी खूबी भी है, यही इस टीम की खामी भी है। जब आप आवेश खान से इतर जाकर कहीं ढूंढते हैं कि यार और कौन सा भारतीय नाम है गेंदबाज के रूप में, तेज गेंदबाज के रूप में, जो थोड़ा सा और अनुभवी हो, जो थोड़ा सा और हमें एक एज दे, तो फिर आपको कोई ऐसा मिलता हुआ नहीं नजर आएगा। तो ये खूबी भी है, ये खामी भी है। आवेश खान को खुदा ना खास्ता कोई इंजरी हो जाती है तो फिर आपको ढूंढना पड़ेगा कि आपके पास इंडियन पेसर क्या कोई ऐसा है। सॉरी टू से दिस, इसके आसपास नहीं कोई नजर आ रहा है। आ, इसके अलावा अगर आप देखें, मार्क वुड एक उनके पास जो फॉरेन गेंदबाजों में एक तगड़ा नाम है जिसके पास रफ्तार भी है, वो आप देख सकते हैं। उसके बाद चमीरा आपके पास एक और ऑप्शन है, इनके पास भी पेस है, श्रीलंका से है। शबाज नदीम आप देख लीजिए, मोहसिन खान आप देख लीजिए, मयंक यादव आप देख सकते हैं। इसके अलावा जैसा मैंने कहा, ये जो है ना, अब ये जो तीसरी कैटेगरी है, ये दरअसल इस टीम की सबसे बड़ी ताकत है। एक दो नाम जो कि ऊपर रहेंगे, केएल राहुल और डिकॉक, और इसके अलावा फिर Marcus Stoinis, Deepak Hooda, Jason Holder, Krunal Pandya, Krishnappa Gowtham. इससे एक डीप भी क्या कोई बैटिंग कर रहा है पता नहीं, लेकिन हां ये जरूर है कि ये इस टीम की एक और सबसे बड़ी ताकत है। अगर आप देखें कि इतना डीप कौन बैटिंग कर रहा है भाई, और मिडिल ऑर्डर में इतने सशक्त नाम किसके पास है, आप स्टोइनिस को देखिए, हुडा को देखिए, होल्डर को देखिए, कृणाल पांड्या को देखिए, सब गेंद से कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। दीपक हुडा को हल्के से कम नंबर दूंगा गेंद से कंट्रीब्यूट करने में, लेकिन बाकी सब, कृष्णप्पा गौतम बहुत शानदार। Krunal Pandya, Jason Holder, Marcus Stoinis भी गेंदबाजी कर सकते हैं। इसके अलावा काइल मेयर्स का आप एक तरीके से वहां पर रोल देख सकते हैं, बड़े छक्के लगाने में काबिल है, गेंदबाजी से आपको एक फास्ट बॉलिंग ऑलराउंडर है। उसके अलावा आपके पास करण शर्मा है, आयुष बडोनी जो कि लेफ्ट हैंड के एक अच्छे स्वैग वाले बल्लेबाज लगते हैं। तो ये पूरी की पूरी टीम है। अब अगर हम देखें कि इसका 11 जो 11 नाम है वो आप क्या कुछ बना सकते हैं, तो अगेन यहीं से शुरू करेंगे। केएल राहुल और क्विंटन डिकॉक, मनीष पांडे इस वक्त पर तीन नंबर पर, चार नंबर पर जैसा मैंने कहा हुडा आ जाएंगे। उसके बाद अगर आप देखिए वहीं पर स्टोइनिस का नाम आ जाता है, स्टोइनिस के बाद होल्डर, फिर कृणाल पांड्या, इसके बाद आप यहां तक कृष्णप्पा गौतम तक जा सकते हैं और कृष्णप्पा गौतम के बाद आप एक और जो है फॉरेन प्लेयर को लाएंगे जिसका नाम है मार्क वुड, और मार्क वुड के बाद आपके पास आएंगे ऊपर रवि बिश्नोई, और रवि बिश्नोई के बाद आपके पास एक नाम और बचता है जो आपका आवेश खान होंगे। तो ये मेरे ख्याल से मुझे लगता है कि ये है मेरी लखनऊ की टीम जो मुझे लगता है आ, काफी ज्यादा कॉम्पैक्ट टीम है, काफी जबरदस्त टीम है, बहुत आसानी से इस, इसकी प्लेइंग इलेवन बन जाएगी और इससे इतनी आसानी से किसी और टीम की प्लेइंग इलेवन माथापच्ची करनी पड़ेगी। यहां पर कौन होगा, यहां पर कौन होगा, क्या ये बेस्ट है, क्या ये बेस्ट नहीं है, ये सारे के सारे सवाल इर्द गिर्द आएंगे आपके। लेकिन मुझे लगता है कि इस टीम के साथ ये सवाल आ, काफी कम उठेंगे। एक मात्र क्वेश्चन जो है वो मनीष पांडे की पोजीशन पर है, जो मुझे लगता है कि एक बार फिर से रीथिंक की जा सकती है। आप लोग जरूर बताइए कि आपके हिसाब से क्या हो सकते हैं बेस्ट ऑप्शन। और जैसा मैंने ताकत और कमजोरी के बारे में भी आपको बताया कि जो सबसे बड़ी ताकत है वो आप तीसरी कैटेगरी में देख रहे हैं, जो डेप्थ है इनके पास। कमजोरी मुझे ऐसा लगता है कि क्या ये एक और कोई बढ़िया इंडियन गेंदबाज रख सकते थे अपने पास, आ, ये इनकी एक क्या ताकत बन जाती उसके बाद, आ, जो शायद मुझे लगता है कि काइल मेयर्स की जगह पर आपके पास एक ऑप्शन हो सकता था। आ, ये आप लोग मुझे जरूर बताइए कि क्या ये एक सुझाव आप एक्सेप्ट करेंगे या आपके पास कुछ और सुझाव है। अभी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और इस तरह के सारे वीडियोस, हर टीम के वीडियोस आ, हमने किए हैं, तो आप उन पर भी जरूर नजर डालिएगा। Thank you so much.